हलो फ्रेंज कैसे हैं आप लोग मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उमीद करती हूँ आप लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे चारू असोप और राजीव सेंग की शादी शुदा जिंदगी वाला जो मैटर है वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा चारू राजीव लगातार एक दूसरे पर कई गंभीर आरोप लगा रहे हैं बीते दिनों राजीव ने चारू पर करन महरा के साथ अफ्यर का भी आरोप लगाया था करन महरा ने इस पर सफाई दी और उन्होंने कहा कि राजीर जो भी बोल रहे हैं वो बिलकुल जूट है और वो उन पर मानहानी का केस करना चुआते हैं और अब इस पूरे मुद्दे पर जो करन महरा है उनकी एक्स वाइफ यानि की निशा रावल का भी रियाक्शन सामने आ गया है यकीनन मैं आपको बताना चाहती हूँ निशा रावल के इस रियाक्शन को सुनने के बाद आप चौक सकते हैं क्योंकि निशा रावल ने एक नहीं बोलना चाहती हूँ मैं नहीं जानती कि ये क्या मैटर चल रहा है लेकिन जब बार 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 निशा से इस पूरे मुद्दे पर यानि की चारू और करन के बीच में अफ्यर की खबरों पर सवाल किया गया तो निशा रावल खुद को कंच्रोल नहीं कर पाएं औ एक तरह से निशा रावल ने करन और चारू के रुष्टे पर कोई भी ओफिशली तोर पर बयान देने से परहेज ही जटाया है वो उनका बेसिकली कहना है कि वो इस पूरे मुद्दे में तांग नहीं अना चाहती है और अपनी द्राय देकर बिना बात पे कोई मुद्दा नया क्रियेट नहीं करना चाहती है वही अगर चारू राजीव की बात करें तो ये दोनों अपनी शादी को अब बिल्कुल भी सेटल डाउन नहीं करना चाहते हैं अब ये पूरी तरीके से ठान चुके हैं कि ये दोनों एक दूसरे के साथ नहीं रहेंगे और अब इन दोन लगाए हैं वो उनके लिए बहुत जादा हुमिलेशन की बात है बहराल आपको कैसा लगा हमारा ये वीडियो और इस पूरे मुद्धे पर आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है जो निशा रावल ने स्टेट्मेंट दिया है वो कितना सही है इस वीडियो में फल्हाल है तो वीडियो को लाइक करना शेर करना ना भूलेगा